नबस्कार दोसों मैं तरन नराब देखरें से मटाइक सबोर्ट चनल और फाइनली टिक्टॉक पर जो बैन लगा हुआ था भूब अभी अठाली गया है मतरास आइकोड ने जो बैन लगाया था टिक्टॉक पर भूब अभी अठाली गया है हाला कि अभी ये गूगल प्ले स्टोर पर अबिलेबिल नहीं है और आने वाले समय मैं ये आ जाएगा लेकिन यहाँ पर उनकी कुछ सर्ते हैं मतरास आइकोड ने जब बैन है उसको अठाय है तो उनकी कुछ नब को सर्ते हैं कि भाई आपको इस तरह काम करना पड़ेगा उनके जो एप डबलपर हैं उनसे कुछ नब कुछ बात करी है जिससे कि भाई आगे ऐसी कलती ना हो यहाँ पर मैं आको तादम दें कि टिक टॉक पर बहुसार ऐसा कॉंटेंट है जो अप्लोड हो रहा था यहाँ पर बात यह भी सामने आती है कि भाई ऐसा कैसे होगा इस तरह कैसे पैशान करेंगे भाई क्या होगा क्या प्रोसिस होगा इसके बारे में अभी तक कोई भी जानकारी नहीं है लेकिन 17 साल की उमर के बाद ही आप टिक टॉक पर अपनी वीडियो है उसको अपलोड कर पाओगे दूसरी पास यह है कि भाई जो एप डेवलोपर है उससे भी कुछ नब कुछ उन्होंने रिटिन में लिया है जिससे कि भाई फर्दर ऐसी कोई भी वीडियो पकर अपलोड होती है तो वहाँ पर एप डेवलोपर को काम करना पड़ेगा उनको देखना पड़ेगा कि भाई ऐसी गलत वीडियो है वो अपलोड ना हो अगर फर्दर ऐसी कोई भी गलत वीडियो पकर है वो टिक टॉक पर मिलती है तो हो सकता है कि भाई टिक टॉक फिर से बंध हो जाए तो जितने भी लोग टिक टॉक पर वीडियो बगरा बनाना पसंद करते हैं तो भाई उनसे पस एक ही गुजारिस है इस तरह की वीडियो अगर आपको भी देखे तो आप उसको लाइक बगरा ना करें जिससे की वाई फर्दर वाइरल बगरा ना हो ठीक है अच्छा काम करिए क्योंकि टिक टॉक पर मैं समझता हूँ कि वीडियो बगरा डालना कोई गलब नहीं है अगर आपको पास कोई टैलेंट है तो आप उसको बदा सकते हैं और इसमें जादा जो महनत है वो भी नहीं लगती आप कम समय में अच्छी वीडियो है उसको अपलोड कर सकते हैं तो अगर आपको भी टिक टॉक है वो पसंद आता है तो वाई कमेंट करना और साथ ही मुझे बताना कि भाई टिक टॉक पर आपको और क्या क्या बदलाब है वो होनी चाहिए जिससे कि वीडियो है वो वाइरल नहों तो मैं लगता कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगा तरह हूं थैंकियो सुमचर बाबाय टेक क्यार